आखिर किसे दोश्टे सिस्टम को या फिर उन वाहन चालकों को जिनके कारण पंचलुखी शहर में रोजाना घंटो जाम लगना आम हो चुका है चौक पर घंटो बसे बिना वचा जमी रहती हैं जाम लगने पर उन्हें रती भर परवान ही होती कि बसे हटा कर विवस्था को बहाल किया जाए लोगों का कहना है कि कहने को तो यहाँ पुलिस थाना है पर यातायात को विवस्थित करने वाला कोई भी नज़र नहीं आता वाहनों के इस जाम में लोग फसे रहते हैं सड़क पर घुजरने को जगा तक नहीं होती हरानी तो उस समय होती है जब जाम से निकलने के लिए वाहनों के होन का शोर गुन जाता है प्रजाम का कारण बनी बसों की चालक बेखबर टाइम टेबल का रोना रोते रहते हैं फिलहाल यहां पुलिस और प्रिशासन को सिस्टम को सुधाने की जरूरत है दव्य हिमाचल टीवी के लिए पंचरुखी से उपेंद्र कटोच की रिपोर्ट